Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में Air pressure के बारे में जानेंगे। सो let us start. वायु दाब तथा पवन जलवायु के ऐसे अदृश्य तत्व हैं जो इसके अन्य तत्वों को काफ़ी प्रभावित करते हैं। अन्य भौतिक पदार्थों की तरह वायु में भी भार होता है, जिससे धरातल पर इसका दबाव पड़ता है। इसी को वायु दाब कहा जाता है। साधारण भाषा में समझे तो पृथ्वी पर वायु द्वारा लगाए गए दाब को वायु दाब कहते हैं। किसी भी वायु स्तंभ का दाब उसके भार के बराबर होता है और किसी स्थान का वायु दाब निरंतर परिवर्तनशील होता रहता है। वायु के ऊर्ध्वाधर परिवर्तनों को हम आसानी से अनुभव करते हैं, जैसे पर्वतारोहियों को वायु के निरंतर कम होते हुए दाब के कारण अनेक असुविधाओं का सामना करना पड़ता है। धरातल पर हमारे शरीर के भीतर और बाहर के दाब में संतुलन पाया जाता है, किंतु अधिक ऊंचाई पर यह संतुलन बिगड़ जाता है। ऊंचाई के कारण वायुमंडलीय दाब में कमी के कारण शरीर के भीतरी दाब के प्रभाव से कान के पर्दे फट जाना, नाक और आंख से खून गिरना आदि सामान्य बातें होती हैं। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण धरातल के निकट की वायु ऊपरी वायुमंडल की अपेक्षा अधिक सघन होती है। अधिक ऊंचाई पर वायु अपेक्षाकृत विरल होती है, इसलिए पर्वतों तथा पठारों पर मनुष्य को अपेक्षित मात्रा में ऑक्सीजन की प्राप्ति के लिए अधिक बार सांस लेनी पड़ती है, जिससे वह हांफने लगते हैं। इसलिए पर्वतारोहियों को ऑक्सीजन की बोतल ले जाना आवश्यक होता है। अतः इससे स्पष्ट होता है कि वायु दाब के क्षैतिज वितरण की अपेक्षा उसका ऊर्ध्वाधर वितरण अधिक महत्वपूर्ण होता है। और मौसम विज्ञान में वायु दाब का अध्ययन मौसम के नियंत्रक के रूप में किया जाता है। वायु दाब में थोड़ा परिवर्तन भी मौसम को प्रभावित करता है। मौसम के अन्य सभी तत्व जैसे मेघ, वर्षा, आंधी, पवन इत्यादि वास्तव में वायु दाब से ही नियंत्रित होते हैं। वायु दाब तथा वायु संचार में अत्यधिक घनिष्ठ संबंध होता है। वायु दाब में अंतर ही पवनों की उत्पत्ति का कारण होता है। विभिन्न स्थानों के दाब में अंतर के कारण वायु दाब प्रवणता उत्पन्न होती है। भूतल पर समुद्र तल के समान ऊंचाई पर स्थित दो स्थानों के बीच वायु दाब के परिवर्तन की दर को वायु दाब प्रवणता कहते हैं। पवनों की उत्पत्ति, उनकी दिशा एवं वेग वायु दाब के अंतर द्वारा ही निर्धारित होती है। वायु दाब का अंतर वर्षा एवं तापमान को भी प्रभावित करता है। भूतल पर पाई जाने वाली वायु दाब व्यवस्था को उत्पन्न करने वाले कारकों को दो वर्गों में विभक्त किया गया है। पहला तापीय और दूसरा गत्यात्मक।
अब जानते हैं Pressure Belts के बारे में। पृथ्वी तल पर वायुदाब पेटियाँ प्रत्येक गोलार्धों में पाई जाती हैं, जैसे पहला भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी, दूसरा उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी, तीसरा उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी और चौथा ध्रुवीय उच्च वायुदाब क्षेत्र। अब जानते हैं पहली वायु दाब पेटी के बारे में, जो है भूमध्य रेखीय निम्न दाब पेटी। इस पेटी का विस्तार भूमध्य रेखा के पाँच डिग्री उत्तर से पाँच डिग्री दक्षिण तक है, किंतु इस निम्न दाब पेटी का अधिक भाग भूमध्य रेखा के उत्तर में फैला हुआ है। सूर्य ताप की अधिकतम मात्रा उपलब्ध होने के कारण धरातल अत्यधिक गर्म रहता है, जिसके संपर्क में आने वाली वायु भी गर्म हो जाती है। हवाएँ गर्म होने से फैल जाती हैं, जिससे हल्की होकर ऊपर उठती हैं। यहाँ वर्ष भर वायुमंडल में संवहन धाराएँ उत्पन्न होती हैं। यहाँ की वायु में आर्द्रता की मात्रा भी अधिक होती है। इस पेटी में दोनों गोलार्धों से चलने वाली व्यापारिक हवाएँ का अभिसरण भी होता है तथा धरातल पर वायु शांत रहती है। इसी कारण इस पेटी को Doldrums की संज्ञा प्रदान की जाती है। अब जानते हैं उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी के बारे में। विषुवत रेखा के दोनों ओर 25 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच उपोष्ण कटिबंधीय उच्च वायुदाब की पेटियाँ पाई जाती हैं। इनकी उत्पत्ति तापीय कारणों से नहीं बल्कि गत्यात्मक कारणों से हुई है। विश्व भर के सभी उष्ण मरुप्रदेश इसी पेटी में महाद्वीपों के पश्चिम किनारों पर स्थित हैं। इन उच्च दाब के क्षेत्रों को अश्व अक्षांश भी कहा जाता है। तीसरा है उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी। आर्कटिक तथा अंटार्कटिक वृत्तों के समीप 60 डिग्री से 70 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांशों के बीच निम्न वायु दाब पेटियाँ पाई जाती हैं। इस बेल्ट में ठंडी और गर्म हवा के द्रव्यमान के बीच विपरीत क्षेत्र में ध्रुवीय जेट धाराएँ बनती हैं, जो पृथ्वी के 60 डिग्री अक्षांश पर घेरती हैं और इन निम्न दाब, निम्न दबाव वाले क्षेत्रों में केंद्रित होती हैं। अंतिम है ध्रुवीय उच्च दाब क्षेत्र। यहाँ का तापमान वर्ष भर ठंडा रहता है। यहाँ पर वर्ष भर बर्फ जमी रहती है। धरातल सदैव हिमाच्छादित रहता है, इसलिए धरातल के निकट की वायु अत्यधिक शीतल और भारी रहती है, जिसके कारण यहाँ वर्ष भर उच्च वायु दाब पाया जाता है। और इसकी उत्पत्ति के पीछे गत्यात्मक कारणों की अपेक्षा तापीय कारण अधिक प्रभावशाली माने जाते हैं।
आपको बता दूं कि वायु दाब का मापन Barometer के द्वारा किया जाता है। Barometer का अचानक पारा नीचे गिरने से आंधी आने का संकेत होता है और यदि इसका तापमान धीरे धीरे कम हो तो यह वर्षा होने की संभावना व्यक्त करता है और Barometer पैमाने में वृद्धि हो तो स्वच्छ मौसम की परिस्थितियां रहती हैं। vayudaab mapi की खोज इटली के वैज्ञानिक Evan Jellista Torricelli द्वारा सन 1643 में किया गया था। तो ये थी वायु दाब से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.